Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोगों की बेसिक सिलाई क्लास चल रही है, जिसमें कि फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने blouse की क्लासेस शुरू किया हुआ है। तो blouse में हम लोगों ने सात क्लास कंप्लीट कर लिया है, ये हमारी आठवीं क्लास है। तो अभी तक हम लोगों ने इतना पूरा blouse कंप्लीट कर लिया है। स्लीव्स की हम लोगों ने पिछली वीडियो में कटिंग और स्टिचिंग सीखा था, अब इतना हमारा कंप्लीट हो गया है। तो अब हमारे blouse में इसको कैसे जोड़ना होता है ये हम लोगों ने नहीं सीखा है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि स्लीव्स को हम अपने blouse में किस तरह से लगाते हैं। तो चलो सबसे पहले हमको क्या करना है, अपना ये जो blouse है इसको हम उल्टा करके ले लेते हैं, ठीक है। हमको blouse को उल्टा करके लेना होता है और जो Astin है इनको हमें सीधी करके लेनी होती है, ठीक है। तो मैं कर लेती हूँ इसको भी। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपने blouse को उल्टा करके ले लिया है और जो Astin है इनको हमने सीधी करके ले लिया है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि हमारी कौन सी Astin किधर साइड की है। ऐसा नहीं है कि कोई भी Astin कि, किधर भी लगा दो। पहले हमें सबसे पहले ये जानना है कि कौन सी Astin हमारी इस साइड की है, कौन इस साइड की है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, blouse को पूरा हमने उल्टा करके लिया और Astin को सीधी करके। इसके बाद हमको देखना है हाफ इंच हमारा जो हमने डाउन किया था अंदर की साइड, तो ये हमारा हाफ इंच अंदर की साइड डाउन है, तो ये इसको ऊपर की साइड को रखना है, ठीक है। ये हम ऐसे नहीं लगाएंगे, इसको हम ऊपर की साइड को रखेंगे। इसको हमको क्या करना है, ये जो हमारा फ्रंट पार्ट है ऊपर की तरफ रखेंगे। तो बस ये जो हमने सीधा रखा तो इसको हम इस तरह से रखेंगे, यानी कि ये जो हमारा है हाफ इंच ये हमारा फ्रंट पार्ट में जुड़ेगा। तो इस तरह से ये हमारी स्लीव्स इधर की हुई। अब ये तो इधर की है ही, देखो इधर भी हमारा हाफ इंच ऊपर की साइड ही डाउन है, तो ये हमारी स्लीव्स इधर की हुई और ये स्लीव्स इधर की हुई। अब हमने ये जान लिया कि हमारी Astin किधर की है, ठीक है, कौन सी Astin किस साइड की है। अब ये जानने के बाद देखो अब हम क्या करते हैं, एक स्लीव्स जोड़ना सीखेंगे। अब जो ये Astin हमने बनाया है इसको हम अपने आर्म होल के अंदर इस तरह से डाल देंगे। ये जो गोलाई है इसी में हमें अपने इस वाली गोलाई को ऐसे डालना है। ये हमारा सीधा साइड की अंदर के साइड पहुंच जाएगा। अब जो मार्जिन होगा वो हमारा उल्टा साइड को आएगा, इसलिए हमने अपने blouse को उल्टा करके रखा। तो इस तरह से दोनों की गोलाई हमें देखना है कि बराबर है या नहीं। तो इसकी तो गोलाई बराबर है, आप एक बार इस तरह से भी चेक कर सकते हो। ये सिलाई से सिलाई मिलाना है। अब हम इसको इस तरह से देखते जाएंगे कि बराबर आ रहा है। जैसे जैसे हम सिलाई लगाएंगे, यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें यहाँ पूरे गोलाई में सिलाई लगाना है। तो इस तरह से हम चेक कर लेंगे। ये देखो ये हमारा पूरा जो गोलाई है दोनों का बिल्कुल बराबर है। तो देखो फिर से हमारी जो सिलाई है, सिलाई के पास सिलाई मिल के आई है। ये पूरी गोलाई हमारी बराबर है। जैसे अगर आपकी थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो रही है तो जो भी ज़्यादा हो रही है वहाँ पे आप थोड़ी सी सिलाई लगा सकते हो सिर्फ कोने में, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत अंतर हो रहा है तो, नहीं तो फिर आपको सिलाई खोलनी पड़ेगी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिलाई कैसे लगाएंगे वो देखते हैं। तो देखो ये जो हमारा मार्जिन है ना, जो स्लीव्स वाला मार्जिन है, इसको हम इधर साइड को यानी कि उसके बैक पार्ट की साइड को रखेंगे blouse के, और जो हमारा blouse वाला मार्जिन है इसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को रखेंगे, क्योंकि जब हम नीचे बॉटम फोल्ड करते हैं तो इसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को फोल्ड कर, तो जब मैंने सिलाई करते समय बताया था कि इसको हमको फ्रंट पार्ट की साइड को रखना है, तो अब ऊपर का भी हमें फ्रंट पार्ट की साइड को ऐसे फोल्ड करके लेना है। ये हमने फोल्ड किया, ऐसे फोल्ड किया, हाथ से दबा के रखना है। अब हम इसको, ये जो हमारे Astin का मार्जिन है, इसको दूसरे साइड को ऐसे फोल्ड करके रखेंगे। अब ऐसे रखने के बाद अब हम पूरे गोलाई में ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहीं से शुरू करेंगे। इस तरह से ये हमने पकड़ा।
तो फ्रेंड्स जिस तरह से हमने इसको पकड़ा हुआ है उसी तरह से इसको इस तरह से मशीन के नीचे दबा के रखेंगे और फिर इसके ऊपर से सिलाई लगाना शुरू करेंगे वहीं से, ठीक है। अब हम इस तरह से जैसे मैंने आपको पकड़ के कपड़े को दिखाया था उसी तरह से पकड़ते हुए यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से ये हम पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है पूरी गोलाई में। अब ये सिलाई लगाने के बाद मैं इसको सीधी करके दिखाती हूँ आपको। तो देखो इस तरह से ये हमारी पूरी स्लीव्स लग के कंप्लीट हो गई है। अब जैसे ये स्लीव्स कंप्लीट हुई है सेम ऐसे ही दूसरी वाली स्लीव्स भी मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो इस तरह से ये हमारा पूरा blouse बनके रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अब इसमें हमें तुरपाई करना होगा और जैसे कि मैंने बताया था ये हमारा बटन वाला blouse है, तो इसमें बटन लगाना सीखेंगे और बटन होल बनाना सीखेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, बाकी का जो भी काम बचा हुआ है उसे हम कंप्लीट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकेगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।